सो हे गाइस, तो दोस्तों आज का ये जो न्यू ट्यूटोरियल है ये है कैमरा कंट्रोलिंग के लिए। दोस्तों जो पिछले हमने ट्यूटोरियल दिया था जो कि prisma 3D application से हमने एनिमेशन वीडियो क्रिएट की थी, जिसमें हमने कैरेक्टर्स के मूवमेंट्स वगैरह हमने सब कुछ ऐड करना दिखाया था। आज के इस ट्यूटोरियल में दोस्तों आप जानेंगे कि हम कैमरे को किस तरह से सेट कर सकते हैं, जैसे कि हम अपनी स्टोरी को डायरेक्ट कैमरे में ही शूट करके उसमें ही सीधा रिकॉर्ड कर सकें, ठीक है। तो ये किस तरह से करना है, जैसे कि पिछले ट्यूटोरियल में हमने बताया था आपको कि किस तरह से सारे मूवमेंट्स देना है, हम हमारे कैरेक्टर को किस तरह से जमाना है, कोई भी एक्टिविटी अगर करवाना हो या फिर कोई भी डायलॉग्स वगैरह देना हो तो वो किस तरह से हमें कवर करना होता है। जैसे कि ये देख सकते हैं, ये प्ले करते हैं तो यहाँ पर हमारा कैरेक्टर आ जाता है, तो हमने ये सेटअप किया, उसके बाद सेकंड कैरेक्टर का क्या सेटअप रहा, ये सारी कुछ चीज़ें हमने पिछले वीडियो में आपको बता चुके हैं। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो प्लीज़ हमारा पहले वो वीडियो देख लीजिए, जैसे कि आपके लिए ये सब कुछ आ जाए। अब ये नेक्स्ट ट्यूटोरियल में आप जानेंगे कि हम कैमरे को किस तरह से सेट कर सकें कि कहाँ से हमारा स्टोरी दिखने में अच्छा लगेगा और जिससे हम अपने कैरेक्टर को बेस्ट दिखा सकें और एक अच्छी सी स्टोरी कैमरे के द्वारा उसमें रिकॉर्ड कर सकें, ठीक है। अब दोस्तों अगर आपने भी अपना सेटअप कर लिया है, सब कैरेक्टर के सभी मूवमेंट्स वगैरह दे दिए हैं, तो अब आती है बारी हमें यहाँ पर कैमरा ऐड करने की। तो यहाँ पर हमारे लिए सबसे पहले एक कैमरा ऐड करना होगा। सबसे पहले हमारे लिए ये देखना होगा कि हमारी स्टोरी स्टार्ट हमें कहाँ से करना है, हमारा कैरेक्टर वगैरह को कहाँ से स्टार्ट करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम ये ऑप्शन ओपन करने के बाद ये कैमरा एक ले लेते हैं, ठीक है, ऐड कर दिया है। और अभी ये इस कैमरे पर टच करने के बाद देख सकते हैं जंप इन और जंप आउट का ऑप्शन आता है, तो उस ऑप्शन के द्वारा हम कैमरे के अंदर और बाहर आ जा सकते हैं, ठीक है। और कैमरे के अंदर जैसे हम एंटर होते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चार तरह के कॉर्नर हल्के हल्के दिखने लगते हैं, तो समझ जाइए कि आप कैमरे के अंदर हैं। तो यहाँ पर कैमरे के द्वारा वो शूट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कैमरे के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जंप इन का और जंप आउट का ऑप्शन आ जाता है। तो ये हाईलाइट और इस तरह से दिखने लगता है कि ये कैमरे के बाहर और अंदर तरफ से, ये आप ट्राई करके देखेंगे तब आप धीरे धीरे समझ जाएंगे, ठीक है। अब हम कैमरे के अंदर जाते हैं, ठीक है। और अब हमारे लिए सबसे पहले हमने अपनी जो स्टोरी को स्टार्ट किया था बनाना, तो सबसे पहले जीरो फ्रेम पर हमने एक की फ्रेम लगाई थी वहाँ पर भी हमारी स्टोरी को शुरू करने से पहले, और उसके बाद हमने 20 फ्रेम को बिल्कुल ब्लैंक छोड़ा था, ठीक है। तो हम यहाँ पर भी कैमरे के साथ में भी यहाँ पर 20 फ्रेम को ब्लैंक छोड़ देना है। ध्यान रहे कि आपके लिए पहले एनिमेशन का ऑप्शन ये ऊपर साइड है, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। तब आपके ये फ्रेम मोड आ जाएगा, ठीक है। फ्रेम मोड में आने के बाद आप ये देख सकते हैं बीस फ्रेम हमने पहले खाली छोड़ दिए, क्योंकि 20 फ्रेम तक हमने कैरेक्टर वगैरह या स्टोरी में कोई भी मूवमेंट नहीं दिया था, ठीक है। अब हमारे लिए जो हम वीडियो को प्ले करते हैं तो देख सकते हैं कि हमारा कैरेक्टर 20 फ्रेम के बाद ऑटोमेटिक मूवमेंट करने लगता है और ऊपर की तरफ आ जाता है। तो हमारे लिए ये कैरेक्टर को सामने ये देखना है कि हमारा कैरेक्टर कहाँ से कहाँ तक रन होता है, तो वहाँ तक का हमारे लिए कैमरे के अंदर शूट करना है। तो यहाँ पर जैसे कि हम वीडियो को प्ले करते हैं, हमारी स्टोरी को प्ले करते हैं, तो ये ऊपर आ जाता है और डायलॉग बोलने के बाद ये ऑटोमेटिक चुप हो जाता है और आने लगता है। मगर दोस्तों अब हमारा जो पहले कैरेक्टर का जो डायलॉग ख़त्म होता है तो उसके बाद सेकंड जो कैरेक्टर होता है उसका डायलॉग शुरू हो जाता है। तो हमारे लिए पहले यही शूट कैमरे के अंदर लेना है, ये शूट लेना है कि पहले कैरेक्टर का डायलॉग जैसे ही वो बोलेगा उसके बाद तुरंत कैमरा टर्न हो और यहाँ पर डॉक्टर के पास यानी सेकंड जो कैरेक्टर हमने लिया है उसके फेस पर ये कैमरा सेकंड टाइम में टर्न हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे लिए सबसे पहले ये फ्रेम देखना होगा कि हमने पहले कैरेक्टर के डायलॉग और मूवमेंट्स के लिए हमने कितनी फ्रेम्स ली थी और कहाँ तक हमने डायलॉग दिए थे, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि 150 लगभग एक सौ उनचास फ्रेम पर हमने एक ये जो फ्रेम है ऐड कर दिए कि फ्रेम, और यहाँ पर हम वीडियो प्ले करते हैं तो देख सकते हैं कि हमारा कैमरा बिल्कुल स्लो टर्न होना है, मगर हमें ये टर्न इस तरह से नहीं लेना है। हमारे लिए पहले पूरे कैरेक्टर का डायलॉग ही रिकॉर्ड करना है। तो हमारे लिए सबसे पहले यही देखना होता है कि हमने पिछले जो फ्रेम्स वगैरह कैरेक्टर के बॉडी पर लगाई थी तो वो कहाँ तक लगाई थी और कहाँ तक उसने डायलॉग बोले थे। तो लगभग यहाँ पर हम फ्रेम बाय फ्रेम सेलेक्ट करके देखते हैं तो उसका फेस में और माउथ में मूवमेंट हो रहा है। तो लगभग लगभग 150 फ्रेम के आसपास ये मूवमेंट हो रहा है और जैसे ही उसका मूवमेंट वहाँ ख़त्म होता है वहाँ पर हमारे लिए कैमरे पर आ, आ, कैमरे के जो फ्रेम है उस पर हमारे लिए कोई एक फ्रेम पहले सेलेक्ट करना होती है, ठीक है। तो पहले एक बार प्ले करके देखते हैं। ये देखिए यहाँ तक इसने डायलॉग बोला और उसके बाद ऑटोमेटिक चुप हो जाता है, यानी बंद हो जाता है। तो यहाँ पर हमारा डायलॉग खत्म होता है तो एक सौ उनचास पर हम एक की फ्रेम लगा देते हैं, ठीक है। और 150 फ्रेम को हम सेलेक्ट करते हैं और कैमरे को फिर टर्न करने के बाद, यह ध्यान रखें पहले फ्रेम को सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद कैमरे को टर्न करके आप कैमरे को टर्न करने के बाद आप सेकंड कैरेक्टर को कितना शो करना होता है तो आप पहले वो देख लीजिए। जैसे कि मैं अपने कैरेक्टर को यहाँ पर सेकंड कैरेक्टर को इतना रखना चाहता हूँ, जैसे कि कैमरा टर्न होगा मात्र एक फ्रेम के अंदर और यहाँ पर मैं एक की फ्रेम लगा देता हूँ, ठीक है। और प्ले करके देखते हैं और देख सकते हैं कि कैमरा एकदम टर्न हुआ और उसी टाइम पर सेकंड कैरेक्टर के डायलॉग वगैरह भी उसने बोले या जो भी मूवमेंट है वो करता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे लिए सेकंड कैरेक्टर के मूवमेंट्स और डायलॉग्स वगैरह भी ध्यान रखना होगी कि कितनी देर तक वो बोलता है, उतनी फ्रेम हमारे लिए आगे की फिर से ढूंढना होगी कि इसका मूवमेंट जो है कितनी फ्रेम के अंदर अंदर होता है, ठीक है। जैसे कि 200 फ्रेम के अंदर अंदर हमारा जो कैरेक्टर है उसका मूवमेंट्स इतने अंदर ही अंदर होते हैं, यानी 150 से 200 के अंदर। तो मैं 200 फ्रेम जो है 200 फ्रेम उस पर मैं यहाँ पर एक की फ्रेम लगा देता हूँ, ठीक है, जिससे कि ये सेकंड कैरेक्टर का स्पेस उतने ही एरिया में कवर हो जाएगा, ठीक है। 150 से 200 के अंदर का जो स्पेस है, जो फ्रेम्स हैं, वो केवल डॉक्टर के सेकंड जो कैरेक्टर है उसके लिए ही कवर होके फिक्स हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर मैं 201 नंबर की जो फ्रेम है वो सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर फिर मैं दोबारा से कैमरे को टर्न करूँगा, ठीक है, वो करूँगा फर्स्ट कैरेक्टर के फेस पर, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि 200 नंबर की फ्रेम है, उसके बाद फिर मैं सेलेक्ट करता हूँ 201 फ्रेम को। अब ये 200 नंबर की फ्रेम है, वहाँ पर आपका जो सेकंड कैरेक्टर है उसका मूवमेंट लास्ट रहता है। और अब जो 201 की जो फ्रेम है उसको जैसे सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद हमारे लिए कैमरे को दोबारा से टर्न कर, टर्न करना है फर्स्ट कैरेक्टर के फर्स्ट कैरेक्टर के फेस पर, ठीक है। तो यहाँ पर अब आपके लिए देखना है कि आपका कैरेक्टर कहाँ से अच्छा लग रहा है या कहाँ से आपके लिए नेक्स्ट पार्ट आपको लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे कैरेक्टर का इतना फेस शो करना था, तो इतना कैमरा टर्न करने के बाद मैंने की फ्रेम लगा दी है 201 नंबर की फ्रेम पर। तो अब जो सेकंड टर्न जो दोबारा से जब हम वीडियो प्ले करेंगे तो सेकंड टर्न दोबारा वापस पंडित जी के फेस पर आ जाएगा कैमरा, ठीक है। तो इस तरह से मैंने अब हमारे लिए जो नेक्स्ट मूवमेंट जो कवर करना था वो था पंडित जी को चलने वाला सीन, जो हमारे लिए कितनी फ्रेम में लेना है ये आपको अपने हिसाब से देखना है कि आपको अपनी स्टोरी में कितना फ्रेम के अंदर आपका जो पार्ट है उतना आपको कैप्चर करना है, ठीक है। तो हमने इस बीच में हमारे कैरेक्टर को चलाया था, तो उस टाइम पे लगभग लगभग दो से तीन सेकंड का हमने जो टाइम लिया था, और उसी टाइम की जैसे दो सौ दो से तीन सेकंड की कितनी फ्रेम होती है, लगभग डेढ़ सौ, सौ से डेढ़ सौ के लगभग लगभग, तो उतनी फ्रेम हमारे लिए अब यहाँ पर नेक्स्ट लेनी है। जैसे कि इतना कैरेक्टर हमारा आ गया, आगे आ गया है और मैंने वीडियो पुश की, ठीक है। अब हमारे लिए ये देखना है कि हमारी फ्रेम कहाँ पर स्टॉप हुई है, तो दो सौ छियासठ फ्रेम पर हमारा ये जो फ्रेम है वहाँ पर स्टॉप हुई है और यहीं पर हम एक की फ्रेम लगा देते हैं, ठीक है, जिससे कि ये कैरेक्टर वहाँ तक का फिक्स हो जाए। और यहाँ से अब हम थोड़ा सा कैमरे को टर्न करेंगे तो इसके लिए एक फ्रेम और यानी दो सौ सड़सठ फ्रेम पर हम सेलेक्ट करेंगे और कैमरे को थोड़ा सा टर्न करके अब नेक्स्ट फ्रेम जहाँ पर ये हमारा कैरेक्टर रुकता है वहाँ पर हमारे लिए आगे की तरफ लेके जाना है, ठीक है, क्योंकि हमने कैरेक्टर को पहले ही मूवमेंट्स देकर उसमें आगे की तरफ जो भी फ्रेम्स लगाकर आगे की तरफ उसको ले आए हैं, ठीक है, तो वो कहाँ पर आगे रुकता है तो वो फ्रेम हमारे लिए यहाँ पर ढूंढना है। तो लगभग लगभग ये तीन सौ से साढ़े तीन सौ के अंदर अंदर हमारे जो कैरेक्टर जहाँ पर स्टॉप हो रहा है वहाँ पर हमारे लिए कैमरे को टर्न करना है और टर्न करने के बाद वहाँ पर हमें की फ्रेम लगा देना है। तो हमारे लिए ये जो चलने वाला सीन है वो भी इसके साथ में आ जाएगा, यानी आपका जितनी ज़्यादा फ्रेम लेंगे आपका कैमरा उतने ही धीरे धीरे स्लो टर्न होगा और उतने ही धीरे धीरे कैरेक्टर के साथ में मूव होगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर हमने कैमरे को इस तरह से अपने फर्स्ट कैरेक्टर को कैप्चर किया, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों अब आपके जो भी डायलॉग्स हैं, जो भी आपके कंट्रोल वगैरह, जो भी आपने अपने कैरेक्टर के हिसाब से या स्टोरी के हिसाब से जो भी आप शो करना चाहते हैं, तो उतनी ही फ्रेम को आपको सेलेक्ट करना होगा। और उसके पहले आपको अपने कैरेक्टर या कोई भी ऑब्जेक्ट में जो भी मूवमेंट्स दिए हैं उसको अगर आपको कैप्चर करना है तो उसी जगह पर आपको टर्न करके उतनी देर तक आपको रोकना होगा और रोकने के लिए आपको कितनी फ्रेम का यूज़ करना है वो आप अपने हिसाब से इसमें कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हमारा जो कैरेक्टर है जो कि टर्न होकर बैठता है, तो बैठने वाला सीन भी मुझे कैमरा उस पर ले जाना था, तो हमारे लिए यहाँ पर जो लास्ट मूवमेंट्स था कैरेक्टर का, फर्स्ट कैरेक्टर का, वहाँ पर मुझे देखना है और उसके पहले जस्ट एक फ्रेम पहले मुझे एक की फ्रेम लगा देना है और उसका नेक्स्ट अगला एक जो फ्रेम है वो फ्रेम सेलेक्ट करने के बाद हमारा जो कैरेक्टर है उस पर हमारे लिए फ्रेम लगा देना है कैरेक्टर को थोड़ा, सॉरी कैमरे को थोड़ा सा और टर्न करने के बाद, ठीक है। प्ले करके देखते हैं, ये देखिए यहाँ तक का हमारा जो कैमरे का मूवमेंट है बिल्कुल सही से रिकॉर्ड हुआ है और बिल्कुल सही प्ले हुआ है, परफेक्ट बना है। यहाँ तक का हमारा जो कैप्चर हमने किया है परफेक्ट हुआ है, ठीक है। अब हमारे लिए क्या करना है नेक्स्ट, जो हमारा कैरेक्टर का फेस है वो बिल्कुल सामने दिखाना होता है, क्योंकि हमारा कैरेक्टर जो भी बोलता है बिल्कुल सामने की तरफ बोलना चाहिए, जैसे कैमरे में वो साफ-साफ देखे और उसके फेस एक्सप्रेशन के साथ में देखे, जैसे कि वो थोड़ा फनी मूवमेंट कैप्चर कर सके और जैसे कि वीडियो में थोड़ी सी दम आए, ठीक है। तो इस तरह से आपके लिए थोड़ा सा मूव करना है। अगर आप चाहें तो कैमरे की जो फ्रेम्स हैं, जैसे कि एक फ्रेम में जैसे कि आप 100 से लेके 200 तक की जो भी फ्रेम है, जैसे कि 100 से 200 तक की जो भी फ्रेम आपने अगर ली है और उस बीच में अगर आप चाहें तो जूम आउट या जूम इन का अगर इस तरह का फैट देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं, जिससे कि आपका कैरेक्टर का फेस जूम आउट या जूम इन होता है तो काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है और फनी टाइप में भी महसूस होगा। अगर आपका कोई ऐसा डायलॉग है तो उसमें आप इस तरह का यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब आपके जैसे देख सकते हैं 379 का ये जो फ्रेम है, ठीक है। तो यहाँ तक कि हमारे लिए ये कैरेक्टर के ये मूवमेंट्स देखने होते हैं कि कैरेक्टर का अगला मूवमेंट्स हमारा क्या रहा है, तो उस कैरेक्टर का मूवमेंट्स को ही हमें कैप्चर करना होता है और वो, वो मूवमेंट बिल्कुल साफ-साफ कैप्चर कर सके, रिकॉर्ड कर सके, तो वहाँ पर हमारे लिए उतने टाइम तक का कैमरे को रोक, रोकना होता है जिससे कि वो सही से कैप्चर कर सके, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने कुछ इस तरह के अपने जो भी मूवमेंट्स थे फर्स्ट कैरेक्टर और सेकंड कैरेक्टर के, ये मैंने इस तरह से कैप्चर किए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल बैठने का जो मूवमेंट है वो भी परफेक्ट बना है और यहाँ तक के जितने भी मूवमेंट्स थे बिल्कुल परफेक्ट हमने कैप्चर कर लिया है, यानी कैमरे को बिल्कुल सही सही जमा दिया है, ठीक है। अब जो हमारा नेक्स्ट सीन कैप्चर करना है वो है फर्स्ट कैरेक्टर के डायलॉग का टाइम हमें रिकॉर्ड करना है, कैप्चर करना है, ठीक है। तो यहाँ पर 400 नंबर तक की फ्रेम हमने इस पर की फ्रेम लगा दिया है और 401 नंबर की फ्रेम पर हमने एक की फ्रेम और लगा दिया है जो कि कैमरे को टर्न करने का था, ठीक है, जिससे कि कैमरा वहीं की वहीं स्टॉप हो जाए, वो वाला सीन था, ठीक है। तो यहाँ पर हम तो इसे दोबारा प्ले करके देखते हैं। ये देखिए कैरेक्टर आया और इसका जो आने का टाइम भी बिल्कुल परफेक्ट बना है, मगर ये थोड़ा स्लो हो रहा है, तो हम इसे एडिटिंग के टाइम पे इस टाइम का जो सीन है वो हम फास्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हमारे लिए जो कैमरा जहाँ से हमारा नेक्स्ट जो डायलॉग स्टार्ट होता है वो सीन हमारे लिए कैप्चर करना है। जैसे कि 500, सीधा हम यहाँ पर 510 तक की जो फ्रेम है उसी को ही ले लेते हैं और ये देखना होता है कि हमारे जो कैरेक्टर है उसका डायलॉग कहाँ पर ख़त्म होता है। तो 510 तक की जो फ्रेम है इस तक के जो टाइम है इसी बीच में हमारा कैरेक्टर का डायलॉग भी ख़त्म हो रहा है, ठीक है। तो वो की फ्रेम सेलेक्ट करने के बाद की फ्रेम ऐड कर देते हैं जिससे कि वो उसका टाइम फिक्स हो जाए। और 511 जो फ्रेम है उसमें हम कैमरे को टर्न करेंगे जो कि सेकंड कैरेक्टर के फेस पर करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम एक छोटा सा मूवमेंट देंगे जिसे हम फनी बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे कि जो कैरेक्टर है सेकंड, जो कि डॉक्टर हैं, जो कि हल्का सा जो कि अपना हेड को टर्न करते हैं, वो मूवमेंट हमारे लिए थोड़ा सा लेना है, जिससे कि उस मूवमेंट से थोड़ी हमारी स्टोरी में थोड़ी सी दम आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पर हमें देखना है कि क्या कहाँ तक का हमारे लिए इस कैरेक्टर का फेस टर्न होता है। और यहाँ पर अभी इसमें हमने वो मूवमेंट यहाँ पर नहीं दिया था, तो यहाँ पर हम इस कैरेक्टर के फेस को ही हम टर्न कर देते हैं और मूवमेंट भी तुरंत ही बना देते हैं, इसमें ऐड कर देते हैं। तो इसकी जो नेक है, नेक बोन जो है उसको हमने सेलेक्ट किया और यहाँ पर हमने उसकी नेक बोन को सेलेक्ट करने के बाद इस कैरेक्टर सेकंड जो कैरेक्टर है उसका जो नेक है थोड़ा सा टर्न कर देते हैं और की फ्रेम ऐड कर देते हैं, ठीक है। और आप देख सकते हैं कि की फ्रेम सेलेक्ट करने पर इसका जो फेस है थोड़ा सा टर्न हो रहा है, ठीक है। तो अब हम कैमरे को सेलेक्ट करके उसकी जो भी नेक की जो फ्रेम है उसी के बराबर हम इस पर की फ्रेम लगा देते हैं, जिससे कि उतना ही टाइम ये कैप्चर कर लेगा, ठीक है। तो देख सकते हैं कि अब जो हमारा नेक्स्ट सीन है वो है 521 की फ्रेम है, उस पर हमने कैमरा टर्न कर दिया है और इस साइड से अब हम कैमरा बिल्कुल साइड से ही टर्न करके हम इसको ला ला कर देखना चाहेंगे किस तरह से लगता है, ठीक है। तो प्ले करके देखते हैं, यहाँ तक का कैमरा बिल्कुल सही जमा है। और यहाँ पर ये जो सेकंड जो हमने अभी अभी जो सीन बनाया था छोटा सा डॉक्टर को नेक टर्न करने का, तो वो बहुत ही छोटा लग रहा है, तो इसे हम एडिटिंग के ज़रिए थोड़ा फास्ट कर देंगे। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि हमने काफ़ी सारी आगे की फ्रेम्स लगा दी हैं और यहाँ पर हमने डायलॉग के हिसाब से ही इसमें हल्का सा एक छोटा सा मूवमेंट दिया है, जो कि हम एडिटिंग के ज़रिए थोड़ा सा फास्ट बना सकते हैं या स्लो बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने दो सौ सॉरी पाँच सौ इक्कीस नंबर की फ्रेम पर हमने जो कैमरा टर्न किया था, तो अब इस साइड का व्यू दिखाएगा, ठीक है। तो हमने अब व्यू थोड़ा सा चेंज कर दिया है, ठीक है। और इसी तरह से हमने अपनी बाकी जो स्टोरी है उसमें जहाँ जहाँ पर हमारे लिए टर्न्स देने थे, जहाँ जहाँ पर हमारे लिए पंच देने थे, जिससे कि वीडियो हमारी देखने में थोड़ी सी और अट्रैक्टिव लगे और साथ में थोड़े से मूवमेंट्स ऐसे लगना चाहिए कि जिससे कि फ़नी टाइप में महसूस हो, ठीक है। तो इस तरह के मूवमेंट्स आपके लिए हाल साल अगर नहीं भी बनाए तो तुरंत छोटे मोटे मूवमेंट्स आप तुरंत बनाकर इसमें ऐड करते जाइए और कैमरे के साथ में उसे हाल साल तुरंत रिकॉर्ड करते जाइए, ठीक है। तो इसी तरह से दोस्तों मैंने ये वीडियो थोड़ा फास्ट कर दिया है, जिससे कि अब आप समझ गए होंगे कि मैंने किस तरह से कैमरे को यहाँ पर कंट्रोल किया है, किस तरह से हर एक डायलॉग के साथ में उसे टर्न किया है और जमाया है, ठीक है। तो अपनी स्टोरी को इस तरह से मैंने कवर किया है और जहाँ जहाँ मुझे ज़रूरत लगी कि यहाँ से मुझे ये ये सीन लेना है, वहाँ से मुझे वो सीन लेना था, तो इस तरह से जितने भी सीन्स थे तो सभी को मैंने थोड़ा थोड़ा ही करके मैंने एक एक फ्रेम का ही यूज़ करके जगह जगह पर अपने कैमरे को टर्न करके सभी सीन्स रिकॉर्ड कर लिए थे, ठीक है। और एक और इम्पोर्टेंट बात कि अगर आपके लिए कहीं पर ऐसा लगता है कि कोई सीन अगर खाली है तो उस जगह पर आप छोटा मोटा हल्का सा सीन तुरंत क्रिएट कीजिए, जैसे कि हैंड का या फेस का या आईब्रोज़ का या माउथ का, कोई भी इस तरह से तुरंत सीन उस उस टाइम पर उस ऑब्जेक्ट में तुरंत दीजिए, जिससे कि आपका थोड़ा सा भी अगर सीन बाकी है तो उसमें अगर आप अच्छा सा पंच ऐड कर सकते हैं तो वो भी आप तुरंत कर लीजिए, जिससे कि आपका कैमरे कैमरा के टाइम पर आप उसे रिकॉर्ड करते टाइम पर अच्छे से और भी अच्छी तरह से उस वीडियो को कैप्चर कर सकें, ठीक है।
तो आशा करता हूँ दोस्तों आपके लिए कैमरे का टर्न्स वगैरह ये अच्छी तरह समझ आ गए होंगे कि कैमरे को किस तरह से हम यूज़ कर सकते हैं और अपनी स्टोरी को रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स एक बार मैं फिर कहना चाहूँगा कि अगर आपको हमारे बाकी ट्यूटोरियल्स अगर आपने बेसिक नहीं देखे, उनमें हमने कैरेक्टर बनाने से लेकर कैमरा रिकॉर्डिंग, बॉन ऐड और उसको किस तरह से वॉक वगैरह करवाया जाता है, तो अगर आपने अभी तक बेसिक नहीं देखे हैं तो आप पहले वो हमारे वीडियोस देख लीजिए, जिससे कि आपके लिए ये एप्लीकेशन चलाने में थोड़ी आसानी हो जाए। अगर आप डायरेक्ट ये वीडियो देखते हैं तो हो सकता है आपके लिए कई चीज़ें समझ में ना आ पाएँ, तो आप पहले हमारे बेसिक देख लीजिए, उसके बाद आप कैमरे को और भी अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हमने कैमरे का ट्यूटोरियल ऑलरेडी पहले एक दे चुके थे और ये ट्यूटोरियल भी एक कैमरा ट्यूटोरियल ही है, मगर इसमें आप स्टोरी को किस तरह से जगह जगह पर कैमरा एंगल चेंज करके अपनी स्टोरी को रिकॉर्ड कर सकते हैं, इसलिए मैंने आपके लिए ट्यूटोरियल देना ज़रूरी समझा, इसलिए मैंने आपके लिए दिया। तो दोस्तों आशा करते हैं ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। तो अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।